इस बुलेटिन के प्रायोजेक है बेकर्स लॉंच, ओरिजनल इलेक्ट्रोनिक्स, अनुपम टीवी एस, किंग क्लब और ग्लैमर ब्यूटी सेलून, गोल्डन सीटी फैशन जुएलरी नमस्कार अभे न्यूज रविवार दोफैर के बुलेटिन में आपका स्वागत है आईए चलते हैं जिले भर की प्रमुख खबरों की ओर कुख्या डाकू, खड़क सिंग की पोती ने बीती रात इंदौर के MYH अस्पिताल में दम तोड़ दिया है मृतिका गायत्री पती राजू उर्फ राजेश सिंग 35 वर्ष को उसके पती ने घासलेट डाल कर जिन्दा जला दिया था घटना के बाद गायत्री को गंबीर हालत में जिला अस्पिताल में ले जाया गया था जहां हालत गंबीर होने के बाद उसे इंदोर रिफर कर दिया गया था गायतरी 90 प्रतिशत से अधिक जल गई थी उसने शनिवार देर रात को अंतिम सांस ली गायतरी और राजु के बीच तिस्तरी महिला के चलते विवाद होते रहते थे पती के अवेद संबन के चलते ही घटना के पहले दोनों के बीच विवाद हुआ था तहसिलदार को दिये बयान में मृतिका ने पती द्वारा घांसलेट डाल कर आग लगाए जाने की बात कही है मामले में चिंतामन्ठाना पुलिस ने जानलेवा हमले के आरोपी राजु को गिरफतार कर जेल भेज दिया है गायतरी के मौत के बाद अब हत्या की धारा बढ़ाई जाएगी माकडोन की समीब ग्राम टुकराल में बाइक की आमने सामने टकर में दो यूवकों की मौत हो गई है तककर इतनी जोड़दार थी कि दोनों यूवकों ने घटना स्थल पर ही दम तोड़ दिया जबकि दो अनिक घायल है तुकराल गाउं का निवासी राजेंदर पिता जस्वंत सिंग बावी स्वर्ष दोस्त के साथ बोर्वेल की मोटर लेकर बाइक से खेट पर जा रहा था जबकि पास के ही गाउं जराला का यूवक जीतेंदर पिता कमल सिंग बावी स्वर्ष बाइक से दोस्त के साथ दीपावली पर रिष्टेदार की घर जा रहा था इसी दोरान ग्राम टुकराल के समीप अंधेरे होने के एक वज़र से दोनों बाइक में आमने सामने टककर हो गई राजेंदर सिंग की बाइक पर रखी बोर्वेल की मोटर दुरगटना का कारण बनी जिसमें राजिंदर सिंग और जितेंदर सिंग की मौके पर ही मौत हो गई जबकि बाइक सवार दो अन्ने युवक गंभी रूप से गायल हो गए है जिनने उज्जेन के निजिस्पताल में भर्ती किया गया है धाचा भवन निवासी 22 वर्षिय युवती अंजली पिता शेकर सिंग पवार ने फासी के फंदे पर जूल कर जीवन लीला समाप्त कर ली है गटना के वक्त युवती घर में अकेली थी पिता और भाई दिपावली पर लक्षमी पुजा का सामान लेने बाजार गए हुए थे जब दोनों घर लोटे तो दरवाजा अंदर से बन था आवाज देने पर कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई शंका होने पर बड़े भाई अंकित ने जब वेंटीलेशन से देखा तो उसके आखे फटी रह गई छोटी बहन को फांसी के फंदे पर जूलता देख अंकित की चीक निकल गई आत्मत्या के कारणों का फिलाल खुलासा नहीं हो पाया है जिमंगंज मंडी थाना पुलिस जाच कर रही है गाउं की समरिधी, खुशाली और मन चाही मननत पूरी करने के लिए बढणगर के गाउं भीडावद में हर वर्ष की थरा इस वर्ष भी अनूटी परमपरा निभाई गई गुडी परवा के मौके पर बीडावद गाउं के निवासियों ने जमीन पर लेट कर सेक्डों गायों के जुन को अपने उपड़ से निकाला माननेता है कि ये गाय जिस व्यक्ति के उपर से पैर रखकर गुजरती है उसकी सभी मनोकामना पूरी होती है करीब सौ वर्षों से भी अधिक समय से इस परमपरा का निर्वहन ग्रामवासियों द्वारा किया जाता है इस मौके पर गायों के अलावा आसपास के गायों के लोग भी मनोकामना पूरी करने के लिए जमीन पर लेटते हैं कि आणे अलावल में गायों में गुमते हैं के अधिया यहां और वहां में प्लेवाइक पर वहां पहरा पर गव्लुए और लुए लगव देखसर स्यमेंहार मॉर्निंग वॉक पर निकले सरकारी वकील प्रमोद पिता मुर्ली लाल चोबे 61 वर्ष्ट से बाइक सवार दो यूवकों ने मुबाइल जपड लिया है। प्रमोद चोबे मॉर्निंग वॉक से घर लोट रहे थे। इसी दोरान महाकालवाणी जेस्तिच शुद्ध श्री रेस्टोरेंट के सामने दो बाइक सवार बदमाशों ने घटना को अंजाम दिया। घटना के बाद प्रतेक दर्शियों ने दोनों बदमाशों को पकड़ने का प्रयास भी किया। लेकिन दोनों यूवक भागने में सफल रहे। घटना स्थल और आसपास लगी सीसी टीवी कैमरे की फुटेच के आधार पर बदमाशों की पहचान के प्रयास किये जा रहे हैं। खास बात ये रही कि मामले में नाना खेडा थाना पुलिस ने चोरी का प्रक्रण दर्च किया है। कायमी करता नाना खेडा थाने के S.I. रोहित पटेल के अनुसार घटना के आधार पर ही कायमी की गई है। तो ये थी जिले भर की प्रमुक खबरें। आपको हमारा बुलेटिन कैसा लगा इसका फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा। कल फिर मिलेंगे नए बुलेटिन के साथ नमस्कार।